अस्सलाम वालेकुम। सूरत अराफ जो है हमने स्टार्ट की हुई थी और इसका जो है ना one fifty one one fifty one जो है ना वन फिफ्टी वन आया जो हमने कर ली थी। अब वन फिफ्टी टू से स्टार्ट करेंगे और पिछला लेक्चर आपको सुनने होंगे सारे, फिर आपको जो है ना पीछे से सारा बैकग्राउंड समझ आएगा, क्योंकि सूरत जो अराफ है ना इसमें सारा जो वाक़या वो मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में है, बनी इसराइल के बारे में है। तो वो उसकी पूरी एक स्टोरी है, पूरी एक हिस्ट्री है। तो वो जो है आपको पीछे से आप सारे लेक्चर सुनेंगे सूरत अराफ के तो फिर आपको सारी समझ आ जाएगी। इन लज़ीना बेशक वो लोग, इत्तखाज़ू जिन्होंने बनाया, इजला बछड़े को, सयनालुहुम तो अनकरीब उनको मिलेगा, ग़ज़बुन अज़ाब मिन रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, व ज़िल्लतुन और ज़िल्लत है उनके लिए, फ़िल हयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी में, व कज़ालिका और इसी तरह नजज़ी हम बदला देते हैं मुफ्तरीन जो कि घड़ते हैं, जो कि अल्लाह ताला के ऊपर झूठ करते हैं। हमने पीछे जो है आप आपको पिछली वीडियो जो है ना वो सुननी होगी, उसके अंदर पूरा वाक़या बताया गया है कि किस तरीके से वो जो सामरी जादूगर था उसने सोनो सोने को पिघला कर तो बछड़ा बनाया था और उसको मबूद लोगों ने फिर बाद में बनाया। तो उसने तो इस तरह वो जो जितने भी लोग इस गुनाह के अंदर, इस शिर्क के अंदर इन्वॉल्व थे, तो अल्लाह ताला ने कहा कि उनको सज़ा ज़रूर मिलेगी और दुनिया की ज़िंदगी में भी उनके लिए रुसवाई है और यही बदला है जो कि जो इस तरह का झूठ गढ़ते हैं। वल्लज़ीना और वो लोग, आमिलु सय्यिआत जिन्होंने बुरे अमल किए लेकिन बाद में सुमा ताबू लेकिन बाद में उन्होंने तौबा कर ली, फिर तौबा कर ली मिन बादिहा इसके बाद, मतलब किसके बाद, गुनाह करने के बाद अगर वो तौबा कर लेते हैं, शर्मिंदा होते हैं, वह आमनु और फिर दोबारा वो ईमान लेकर आ जाते हैं, दोबारा अच्छे अमल करना शुरू कर देते हैं, तो इन्ना तो बेशक रब्बा का आपका रब जो है मिन बादिहा इसके बाद लगफ़ूर रहीम जो है बहुत ज़्यादा बख्शने वाला भी है और रहम करने वाला भी है। तो अब वो जिन्होंने गुनाह किया था तो उनमें से कुछ लोग, हमने पीछे पढ़ा था, पिछला आपको लेक्चर सुनना होगा, उसमें ना उन लोगों ने, कुछ लोग थे जिनको एहसास हो गया था कि ये जो हमने शिर्क किया है ये गलत किया हमने, और उन्होंने फिर बाद में अल्लाह ताला से दुआ भी मांगी कि अल्लाह ताला अगर तूने हम पे रहम ना किया और हमें ना बख्शा तो हम खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों के बारे में कह रहा है कि जिनको अपनी गलती का एहसास हो जाए, अपने गुनाह का एहसास हो जाए और वो बाद में शर्मिंदा होकर दोबारा तौबा करते हैं, तो तौबा करने के बाद दोबारा अच्छे अमल करना शुरू कर देते हैं, तो वो फिर अल्लाह ताला भी उनके ऊपर रहम करेगा, उनको माफ़ कर देगा। तो इसमें से कुछ लोग थे ना जिन्होंने मतलब जिनको शर्मिंदगी हुई थी, वो जो जब मबूद जो बछड़े को बनाया था तो उसमें से कुछ लोग थे, उनको अल्लाह ताला उनको कह रहे हैं कि उनको अल्लाह ताला माफ़ कर देंगे, लेकिन जिन लोगों ने गुनाह किया था उनको अल्लाह ताला ने सज़ा दी। उनकी सज़ा ये थी कि बनी इसराइल में ना कबीले थे, I think उनके बारह कबीले थे, बारह, तो वो कबीलों की सूरत में रहते थे, तो हर कबीले ने के जो जो लोग इन्वॉल्व थे उन्होंने उनको कत्ल किया, तो इस, इस तरीके से उनको सज़ा दी, और जिन्होंने तौबा कर ली थी तो उनको माफ़ कर दिया, और बाद में जितने भी बनी इसराइल के लोग बचे थे उन्होंने फिर बाद में अल्लाह ताला से बख्शिश मांगी।
वलम्मा और फिर जब साकता ठंडा हुआ, अम मूसा मूसा अलैहिस्सलाम का गज़ब गुस्सा, अख़ज़ल अलवाह, तो फिर उन्होंने वो जो तख्तियाँ थी ना जो वो लेकर आए थे कोहे तूर से, अल्लाह ताला ने जो दी थी जिसमें तौरात थी पूरी, तो फिर वो उन्होंने उसको उठाया। वह फ़ी नुस्खाती है, तो उसमें तहरीर था, हुदन क्या थी, हदायत थी उसमें उन तख्तियों में, व रहमत और रहमत थी, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए, हुम लिरब्बिहिम यरहबून जो कि अपने रब से डरते हैं। ज़ाहिर बात है जिनके दिल में डर होगा वही जो है तौरात के ऊपर अमल करेंगे ना। और अगर इसको अगर हम आज के दौर पे देखें तो जिसको डर होगा वही कुरान पाक को पढ़ेगा और उसके ऊपर कोशिश करेगा अमल करने की। तो जिसके दिल में डर ही नहीं है तो उसने क्या करना है, उसने तो नहीं करना, क्योंकि उसके दिल में डर ही नहीं है। जिसके दिल में डर होगा वही जो है वो सोचेगा कि मुझे जो है अपनी आखिरत के लिए क्या करना है। वख्तारा और चुना मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने कौमाहू अपनी कौम में से सबईना सत्तर राजुलन आदमी लिमिकातीना मुकर मुकर्रर टाइम के लिए, मतलब दोबारा वो जब गए हैं ना अपने जो कबीले जो थे उसमें से सत्तर लोगों को मूसा अलैहिस्सलाम ने सेलेक्ट किया और फिर उनको लेकर गए हैं उस पहाड़ पे, फलमा ताकि कलेक्टिवली अल्लाह ताला से जो है माफ़ी मांगने के लिए। तो इसकी डिटेल हम यहाँ से पढ़ लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि जब फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा ठंडा हुआ तो उसने वो तख्तियाँ उठा लीं जिनकी तहरीर में हदायत और रहमत थी उन लोगों के लिए जो अपने रब से डरते हैं, और उसने अपनी कौम के सत्तर आदमियों को मुंतखब किया ताकि वो उसके साथ हमारे मुकर्रर किए हुए वक्त पर हाज़िर हों। अब कौन सा मुकर्रर किया हुआ टाइम था जिस पे हाज़िर हों, ये फोर्टी वन है, यहाँ से देख लेते हैं इसका मतलब क्या है। ये तलबी इस गर्ज़ के लिए हुई थी कि कौम के सत्तर नुमाइंदे कोहे सीना पर खुदाबंदी में हाजिर होकर कौम की तरफ से गोसाला परस्ती के जुर्म की माफ़ी मांगें, असर नौ इताअत का अहद उस्तवार करें। अच्छा, ये जो है ना सत्तर आदमियों को मूसा अलैहिस्सलाम ने सिलेक्ट किया था और दोबारा कोहे तूर पे गए थे अल्लाह ताला से माफ़ी मांगने के लिए और दोबारा अल्लाह ताला से तौबा करने और दोबारा अमल करने के लिए जो है ना उसका अहद लेने के लिए कि हम अमल करेंगे, जो आपने हमें हदायत दी उस पर अमल करेंगे। तो उसके लिए जो है ना मूसा अलैहिस्सलाम सत्तर लोग थे अपने जो बनी इसराइल के थे कबीले, उनको लेकर वो गए हैं।
फलम्मा अख़ज़तहुमुर रजफ़ातु, तो क्या हुआ, तो जब वो वहाँ पे गए हैं तो उनको एक ज़लज़ले ने पकड़ लिया। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, काल फरमाया रब्बी ए मेरे रब, लौ शीता अगर तू चाहे, अहलकतहुम तो उनको कत, उनको हलाक कर सकता था, यानी इन सत्तर आदमियों को, मिन कब्लू इससे पहले, यानी कि हम इस पहाड़ पर आते इससे पहले भी तू हमें तू इन सारे लोगों को जो है हलाक कर सकता था। वह ईया और मुझे भी, यानी कि मुझे भी, इवन मुझे और इनको सत्तर आदमियों को तो पहले भी हलाक कर सकता था, और आपके पास ये कुदरत है, आप कर सकते हैं। तो फिर बाद में इस चीज़ का इकरार करने के बाद, आजिज़ी दिखाने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला को कि आतुलिकूना, क्या तू हमें हलाक करेगा, बीमा इस वजह से, फ़आला जो किया है, जो अमल किया है, सुफ़हा बेवकूफ़ लोगों ने, मिन्ना हम में से जो थे, यानी कि जिन्होंने बछड़े को मबूद बनाया था, जो गुनाह उन्होंने शिर्क का किया था, तो मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि वो कुछ लोगों ने किया था अल्लाह ताला, तो क्या उसकी सज़ा आप सबको देंगे? इन हिया इल्ला फितनातु का, इन नहीं थी ये इल्ला मगर ये कि फितनातु का आपकी तरफ से आज़माइश, तो दिल तू गुमराह करता है बीहा इसके ज़रिए से, मन तशाओ जिसे तू चाहे, व तहदी और तू हदायत देता है मन तशा जिसे तू चाहे, अंता तू वलीयुना हमारा मौला है, फ़ग़फिर लना हमें तू बख्श दे, वरहमना हम पे रहम फरमा, व अंता और तू खैरुल गाफिरीन तू बहुत ज़्यादा बेहतर है बख्शने बख्शने में। तो इसकी जो डिटेल है वो भी यहाँ से देख लेते हैं कि जब इन लोगों को एक सख्त ज़लज़ले ने आ पकड़ा तो मूसा ने अर्ज़ किया कि ए मेरे सरकार, आप चाहते तो पहले ही इनको और मुझे हलाक कर सकते थे, क्या आप उस कसूर में जो हम में से चंद नादानों ने किया था हम सबको हलाक कर देंगे? तो ये तो आपकी डाली हुई एक आजमाइश थी जिसके ज़रिए से आप जिसे चाहते हैं गुमराही में मुब्तला कर देते हैं और जिसे चाहते हैं हदायत बख्श देते हैं। हमारे सरपरस्त तो आप ही हैं, बस हमें माफ़ कर दीजिए और हम पर रहम फरमाइए, आप सबसे बढ़कर माफ़ फरमाने वाले हैं। तो इस तरीके से ना मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से जो है इल्तिजा भी की, पहले अल्लाह ताला के सामने बताया भी, अपनी कमज़ोरी भी बताई कि अल्लाह ताला अगर आप चाहते तो हमें हलाक कर सकते हैं हम सबको, हम तो एक आदमी हैं, हम इंसान हैं, अल्लाह ताला हमारे साथ जो मर्ज़ी करें। लेकिन साथ ही मूसा अलैहिस्सलाम एक रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि अल्लाह ताला जो कुछ नादानों ने गलती की है तो उसकी सज़ा तो आप सबको नहीं ना दे सकते। फिर उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो अल्लाह ताला से क्या कह रहे हैं कि अल्लाह ताला तू ही है जो कि हिदायत देता है, तू ही है जो कि गुमराह करता है, तो तू हमारे गुनाह जो है बख्श दे, हम पे रहम फरमा और तू जो है माफ़ करने वाला है। तो इस तरीके से मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की जो है तारीफ़ भी की, अल्लाह ताला की ताकत की, और उसके बाद अल्लाह ताला से माफ़ी की तलब भी की है, रहमत की भी तलब की है। वक्तुब लना फ़ी हाज़िहि दुनिया हसना। तो मूसा अलैहिस्सलाम जो हैं आगे से अल्लाह ताला से ये भी कह रहे हैं कि ये बड़े प्यारे अल्फाज हैं, इनको हम मतलब याद भी कर सकते हैं और हर दुआ में मांग भी सकते हैं। इतनी अच्छी दुआ है ये कि अंता वलीयुना, कि तू ही हमारा वली है, मतलब हमारा मददगार है, हमारा मौला है, तू हमें फ़ग़फ़िर लना, हमें बख्श दे, वरहमना, और हम पे रहम फरमा, बख्श बख्शिश भी कर दे अल्लाह ताला हमारी, और हम पे रहमत भी कर दे। व अंता, और जो तू है, बेहतर खैर बेहतर है गाफिरीन, माफ़ करने वालों में, माफ़ करने में। वक्तुब, और लिख दे, लाना हमारे लिए, फ़ी हाज़े ही दुनिया, इस दुनिया में, हसना भलाई, व फ़िल आखिराती, और आखिरत में भी। मतलब हम ये दुआ भी मांग सकते हैं अपने लिए कि अल्लाह ताला आप जो हैं हमें दुनिया में भी भलाई दें और आखिरत में भी दें। इन्ना हुदना इलैका, और बेशक जो हिदायत है वो आपकी तरफ से है। काला, तो फरमाया, अज़ाबी, तो मेरा जो अज़ाब है, उसीबू पहुँचेगा, भी ही उसको, मन अशाउ, जिसे मैं चाहता हूँ। व रहमती, और जबकि मेरी जो रहमत है, वासियत छाई हुई है, कुल्ला शैइन, हर चीज़ पे। फ़ासा अक्तुबूहा, लेकिन मैं उसको लिख दूँगा। यानी कि इसमें अल्लाह ताला आगे जब हम मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी ना कि अल्लाह ताला आप हमें दुनिया की ज़िंदगी में भी भलाई दें, आखिरत की ज़िंदगी में भी दें, और बेशक हदायत आपकी तरफ से है, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैं सज़ा भी देता हूँ जिसे मैं चाहता हूँ, लेकिन अल्लाह ताला साथ ही कह रहे हैं कि लेकिन जो मेरी रहमत है वो हर चीज़ पर छाई हुई है, वो सबके लिए है। लेकिन एक रहमत है जो कि बिल्कुल ख़ास रहमत है, और वो जो ख़ास रहमत है वो उनके लिए है, किन के लिए? लिल्लज़ीना यत्तकूना, उन लोगों के लिए जो कि परहेज़गारी करते हैं। युतूना, और जो कि जो देते हैं ज़कात, ज़कात एक अल्लाह की वो रहमत है जो कि हर एक छाई हुई है। इससे मुराद ये कि काफिर लोग हैं, उनको भी अल्लाह ताला खाना पीना दे रहे हैं, दौलत भी दे रहे हैं, ऐश ऐश भी दे रहे हैं, हर चीज़ दे रहे हैं, तो वो फ़ायदा उठा रहे हैं ज़मीन की और आसमान की, अल्लाह की हर नेमत का। तो ये रहमत तो अल्लाह ताला की सबके ऊपर है, और एक ख़ास रहमत है जो कि मोमिनों के लिए है। और वो मोमिन कौन है? जो कि परहेज़गारी परहेज़गारी करते हैं। किससे परहेज़गारी करते हैं? गुनाहों से। और गुनाह कौन कौन से हैं? वो सारे गुनाह जो हैं वो कुरान पाक आप पढ़ेंगे तो आपको पता लग जाएंगे कि कौन से काम गुनाहों के हैं और कौन से जो हैं सही हैं। तो इसके अलावा परहेज़गारी के अलावा वो लोग जो हैं ना वो ज़कात भी देते हैं, ज़कात देते हैं। वल्लज़ीना हुम बिआयातिना युमिनून, और ये वो लोग हैं हुम बिआयातिना जो कि हमारी आयतों के ऊपर युमिनून ईमान लेकर आते हैं। अल्लज़ीना, और ये ईमान लाने वाले कौन है? वो हैं यत्तबिऊना, जो कि पैरवी करते हैं रसूल रसूल की, नबी या जो कि नबी है, उम्मी या उम्मी। यानी कि अल्लाह ताला बनी इसराइल को बता रहे हैं, ये सारा बनी इसराइल और मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या ना कि अल्लाह ताला ने उन उन्हीं को समझा रहे हैं कि अल्लाह ताला जो है जो तौरात के ऊपर अमल करेगा, उसके ऊपर ईमान लेकर आएगा, तो उसके ऊपर जो है ख़ास रहमत होगी। और जो साथ ही अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, क्योंकि उनकी जो किताब थी ना तौरात के अंदर, उसमें अल्लाह ताला ने डिटेल में लिख दिया था रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी, जो आखिरी नबी की जो निशानियाँ हैं वो अंजील में और तौरात के अंदर डिटेल में बता दी थी अल्लाह ताला ने। और इन जब हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं तो इन्होंने इनकी जो तौरात और अंजील में जो चीज़ें लिखी हुई थी निशानियाँ, वो पूरी उतर रही थी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। और इनके जो आलिम थे उन लोगों ने पहचान लिया था। और हमने पीछे सूरत बकरा में भी पढ़ा है कि उन्होंने ऐसे पहचाना था जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं। लेकिन इन्होंने अपनी कौम को गुमराह किया, अपनी कौम को सच हकीकत नहीं बताई। क्यों नहीं बताई? क्योंकि उनकी जो आलिम जो बने हुए थे, जब आप आलिम बनते हैं आपको शोहरत भी मिलती है, आपको दूसरे फ़ायदे भी मिलते हैं, लोग आपका एहतराम भी करते हैं, इज़्ज़त देते हैं। तो अगर अगर ये चीज़ उनको आई आया आया ना कि हमारी चौधराहट जाती हुई नज़र आ रही थी, उनका उनका जो मुकाम था वो जाता हुआ नज़र आ रहा था, क्योंकि उनको और दूसरा सबसे ये ये चीज़ तो थी, लेकिन इससे भी इम्पोर्टेंट चीज़ उनकी नज़र में ये थी कि ये जो जिस जो निशानियाँ हमारे पास लिखी हुई हैं और जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर उनको नज़र भी आ रही थी, तो वो सबसे बड़ी चीज़ जो उनको नज़र आ रही थी वो ये थी कि ये बंदा बनी इसराइल से क्यों नहीं आया। ये मतलब कि ये जो अल्लाह ताला ने जिसको आखिरी नबी बनाया है, ये हमारी जो बनी इसराइल जिसमें से सारे नबी जितने भी आए हैं वो बनी इसराइल में से आए हैं, तो उनको इस चीज़ का हसद था, उनको इस चीज़ का जो ना जेलसी थी कि ये हम में से क्यों नहीं आया, ये अरबियों में से कैसे आ गया। तो इस चीज़ की वजह से ना उन्होंने एक ये वाली चीज़ और दूसरी चीज़ जो उनकी जो चौधराहट, जो उनके फ़ायदे थे, जो उन्होंने निज़ाम बनाया हुआ था वो जाता हुआ नज़र आ रहा था। इस वजह से उन्होंने अपनी कौम को हकीकत से आगाह नहीं किया और ना ही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने तस्लीम किया, जबकि उनको करना चाहिए था। ये देखें ना, इसमें अल्लाह ताला ने उनको बत, अल्लाह ताला ने बता दिया था उनकी किताबों में कि तुमने जो है ज़कात भी देनी है और परहेज़गारी भी जो लोग इख्तियार करेंगे उनके लिए फिर ख़ास रहमत है। और ये वो लोग होंगे जो कि पैरवी करेंगे नबी की जो कि उम्मी हैं। उनकी किताब में लिख दिया गया था कि जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी नबी होगा वो उम्मी होगा। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और भी निशानियाँ बताई थीं जो कि उनकी किताबों में मेंशन थी। अल्लाह याजिदूनाहु, और वो पाएगा उसको मकतूबन लिखा हुआ, इंदाहुम अपने पास, फिर तौरात और इंजील। वही ना उनके पास थी तौरात और इंजील में चीज़ें लिखी हुई थी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, निशानियाँ थीं सारी जो थी तौरात के अंदर भी मौजूद थी, इंजील के अंदर भी मौजूद थी। तो अल्लाह ताला उनको बता रहे हैं बनी इसराइल को भी उनकी किताबों के थ्रू कि तुमने उसके ऊपर भी जो आएगा आखिरी नबी उसके ऊपर भी तुमने ईमान लेकर आना है। और ये लोग इंतज़ार कर रहे थे मदीना के अंदर जो यहूदी थे तो उनके जो तीन कबीले थे, औस, खज़रज और बनी कुरैज़ा जो था, I think बनु बनी कुरैज़ा था, बनी कैनका था और एक और कबीला था, मतलब तीन कबीले थे इनके यहूदियों के, और ये ये वहाँ के जो मदीना के आम जो लोग थे उनको तबलीग किया करते थे, उनको समझाते थे कि एक नबी आने वाला है, उनको निशानियाँ भी उन लोगों ने खुद बताई थी और ये इंतज़ार भी कर रहे थे उसका। और जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए तो इन्होंने नहीं, मतलब इन्होंने, इनको चाहिए था कि ये आगे आके जो है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते और उनकी मदद करते, लेकिन जो मदीना के लोग हैं उन्होंने, क्योंकि उनके माइंड में सारी निशानियाँ थीं, उन्होंने यहूदियों से ही सुनी हुई थी, तो फिर उन्होंने जो है ना मक्का में उनको पता लगा कि एक एक आदमी है जो कि इस चीज़ का दावा कर रहा है। तो वो जब उनके पास गए हैं तो उन्होंने जब सारी निशानियाँ जो उन्होंने सुनी हुई थी यहूदियों से, जब उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर पाई तो वो ईमान, पहले ईमान लेकर आने वालों में से हो गए। और जबकि ये यहूदी ये नफ़रत करने वाले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो गए और पहले ये लोग हो गए जो कि इनकार इनकार करने वाले हो गए। हालांकि इनकी अल्लाह ताला बता रहे हैं ना इनको, देखिए उनकी तौरात और इंजील में मौजूद था और अल्लाह ताला ने इनको कहा भी हुआ था कि ये जो हैं पैरवी करें, जो है ना बनी इसराइल जब इनके पास आए आखिरी रसूल उम्मी, तो उसकी इनको चाहिए कि उनकी पैरवी करें, उनका कहाँ कहा माने। यामुरुहुम, और वो आखिरी नबी क्या होगा, यामुरुहुम वो उनको हुक्म देगा, बिल मारूफ भलाई का, व यनहाहुम और उनको वो रोकेगा, अनिल मुनकर मुनकर से बुराई से, व युहिल्लु और वो हलाल करेगा, लाहुम इनके लिए तय्यिबात पाकीज़ा चीज़ों को, व युहर्रिमु और वो हराम करेगा, अलैहिम इनके ऊपर ख़बाइस खबाइस यानी कि जो नापाक चीज़ें वो, यदाऊ और उतारेगा, अनहुम उनसे, इसराहुम बोझ, वल अग़लालु और तोक, यानी कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है उन्होंने हमें भलाई का हुक्म दिया है और बुराई से रोका है और बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए हलाल की हैं जो कि पहले हराम थीं। पहली जो शरीयत थी उसके अंदर जो है हराम ठहराई गई थी, तो वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन चीज़ों को ना हलाल किया। और युहर्रिमु अलैहिम ख़बाइस, और जितनी भी नापाक चीज़ें थी उनको हराम किया। मतलब अब पहले जो दौर था ना उसके अंदर ये भी था कि अगर कोई नापाक कपड़े पे कोई चीज़ें आपकी नापाक लग जाती हैं तो उनको हम हम तो उनको वो काटना पड़ता था वो कपड़ा, तो उसके बगैर वो इबादत नहीं कर सकते थे। तो लेकिन अब हमारी हमारी जो शरीयत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें बताया कि अगर आपके कपड़े पे कोई नापाक चीज़ लग जाती है तो आप उसको धो लें अच्छे तरीके से, तो उसके बाद आप उसकी उसी कपड़े के अंदर इबादत कर सकते हैं। मतलब कितनी ज़्यादा सहूलत होगी। और पहले दौर में ये था कि माल गनीमत जब वो जंग करते थे वो उसको ज़ाया कर देते थे क्योंकि वो नहीं था उनकी शरीयत में उसको इस्तेमाल करना। लेकिन हमारी शरीयत में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उसको हलाल किया, हमारे लिए जो भी माल गनीमत जो मिलता था जंग के बाद उसको तकसीम किया जाता था। मतलब इस तरह की जो चीज़ें हैं ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आसानी पैदा की कि बहुत सारी चीज़ें थी जो कि पहले हराम थी उनको हलाल किया।
और पाकीज़ा चीज़ों को हलाल किया। व युहर्रिमु अलैहिमुल ख़बाइस, और जो नापाक चीज़ें थी उनको हराम किया। व यादा, और उतारे, अनहुम इसराहुम, तुम तुमसे बोझ, वल अगला, और तोक, मतलब बहुत सारे बोझ थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो हमसे उतारे हैं। मतलब रस्म व रिवाज लोगों ने बनाए हुए थे अजीब व गरीब। अब जिस तरह अभी भी देख लें, अभी भी हिंदुआना रस्म रिवाज हम करते हैं। हमारी जो है, हमारे सबसे पहले जो चीज़ आ जाती है वो जायदाद की तकसीम आ जाती है, क्योंकि हिंदुओं में तो वो चीज़ है ही नहीं, जायदाद का तसव्वुर ही नहीं है। तो इसी वजह से उन्होंने जो जहेज़ है ना उसका कॉन्सेप्ट उनके अंदर है, और हम लोग जो मुसलमान हैं हम लोगों ने भी उनका ही कॉन्सेप्ट पकड़ा हुआ है जहेज़ वाला। और हम मतलब जबकि हमारे इस्लाम के अंदर जहेज़ का कोई कोई आयत ही नहीं है, कोई चीज़ ही नहीं है जो ये बताती हो कि जहेज़ जो है वो फ़र्ज़ है, वो देना चाहिए या ये चीज़ें हैं। हमारे में जो है वो जहेज़ है ही नहीं। हाँ, वरासत ज़रूर है कि वरासत की जब तकसीम होगी तो उसमें जो है हिस्सा मिलेगा। तो ये जो चीज़ें हैं ना, इस तरीके से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और भी बहुत सारे जो गलत चीज़ें थी, कॉन्सेप्ट थे लोगों के, वो ख़त्म किए। जिस तरह पहले जो था ना, पहले शरीयत में ये भी था कि दियत नहीं ली जाती थी, जिसने कत्ल किया तो उसके बदले में कत्ल ही होता था। लेकिन हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें बताया, हमारी शरीयत के मुताबिक, इस्लाम की शरीयत के मुताबिक हम लोग जो हैं किसास भी है, किसास भी है कि आप कत्ल के बदले कत्ल, लेकिन अगर दियत कोई देना चाहे और अगर दोनों पार्टीज़ राज़ी हों तो वो दियत जो है खून बहा वो लिया जा सकता है। मतलब इस तरीके से काफ़ी सारे बहुत सारे अहकामात हैं जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताए, जिससे हमारे बहुत सारे जो बोझ हैं लोगों के ऊपर वो वो ख़त्म हो गए। अल्लाह फ़ल्लज़ीना आमानु बिही व अज़्ज़रूह, और और वो लोग जो कि ईमान लेकर आए मदर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, व अज़्ज़रूह और कुव्वत भी दी, व नसरूह और उनको मदद भी दी, व तबाह और उन्होंने पैरवी की, नूरा नूर की, यानी कि नूर जो है वो कुरान पाक की, कुरान पाक के बारे में कहा जा रहा है जो कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजिल किया गया। अल्लाह वो जो उनज़िला नाजिल किया गया, माह मा साथ हु उसके, यानी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। उलाइका तो यही लोग हैं उम्मुल मुफ्लिहून जो कि फ़लाह पाने वाले हैं। तो इसमें अल्लाह ताला बता रहे हैं कि वो जो आखिरी नबी होगा, जो कि उनकी तौरात और इंजील में भी लिखा हुआ था कि जो कि नही उल मुनकर का जो है हुक्म देगा, भलाई क्या है उसका हुक्म देगा, बुराई क्या है उससे रोकेगा, हलाल चीज़ें क्या हैं, हराम चीज़ें क्या हैं, और बहुत सारे बोझ जो लोगों ने लोगों के ऊपर थे वो उतारेगा। तो ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि हमारी जो जितनी भी सारी इस्लामी शरीयत है उसमें बहुत सारे जो बोझ थे, जिस तरह मैंने आपको सिर्फ एक ही बोझ बताया, जिस तरह जहेज़ के बारे में, विरासत के बारे में, इस तरह और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो और दूसरा ये कि अल्लाह ताला बता रहे हैं कि लेकिन जो और जो लोग रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाएंगे, कुरान पाक के ऊपर ईमान लाएंगे और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करेंगे, उनको कुव्वत देंगे, उनकी पैरवी करेंगे, तो यही लोग होंगे जो कि फ़लाह पाएंगे। वन फिफ्टी सेवन, ये वन फिफ्टी सेवन पे हमारा जो है ना रुकू हो जाता है और इसकी जो है ना डिटेल भी पढ़ लेते हैं, उससे जो होगा ना कंसेप्ट ज़्यादा क्लियर होगा। जिस तरह यहाँ पे लिखा हुआ है कि इस पैगंबर नबी उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी इख्तियार करें जिसका ज़िक्र उन्हें अपने हाथ तौरात और इंजील में लिखा हुआ मिलता है। वो उन्हें नेकी का हुक्म देता है, बदी से रोकता है, उनके लिए पाक चीज़ें हलाल और नापाक चीज़ें हराम करता है और इन पर से वो बोझ उतारता है जो उन पर लदे हुए थे और वो बंदिशें खोलता है जिनमें वो जकड़े हुए थे। लिहाजा जो लोग इस पर ईमान लाए और उसकी हमायत और नुसरत करें और उस रोशनी की पैरवी इख्तियार करें जो उसके साथ नाजिल की गई है, यानी कुरान पाक, वही फ़लाह पाने वाले हैं। अब ये जो जकड़े हुए हैं इसका क्या मतलब है? यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि इनके इनके फ़कीहों ने अपनी कानूनी मुश मुशगाफ़ियों से, उनके राहबों ने अपने ज़ुहद के मुबालग़ों से और उनके जाहिल अवाम ने अपने तोहमात और ख़ुद साख्ता हदूद और ज़वाबित से उनकी ज़िंदगी को जिन बोझों तले दबा रखा था। अच्छा, ये ये सारे जो है ना पहले सिस्टम से पहले कितने सारे लोग थे जिन्होंने ऐवें त्यौहार मनाए हुए थे फजूल किस्म के, उनके बारे में कहेंगे वो जकड़ वो जकड़ बंदियों में किस किस तरह थे। ये पैगंबर वो सारे बोझ उतार देता है और वो तमाम बंदिशें तोड़कर ज़िंदगी को आज़ाद कर देता है। वन फिफ्टी सेवन तक हमारा जो है ना रुकू हो गया है। तो इसके अंदर पूरे इस रुकू के अंदर पूरे के अंदर वही बताया गया कि मूसा अलैहिस्सलाम ना सत्तर आदमियों के साथ जो थे अल्लाह ताला से माफ़ी मांगने के लिए उस गुनाह की जो शिर्क उनकी कौम ने किया था वो मांगने के लिए दोबारा कोहे सीना यानी कि कोहे तूर पर गए थे। तो वहाँ पे जब ज़िलज़िला आया था तो, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआएं मांगी थी अल्लाह ताला से, अपनी आजिज़ी भी इख्तियार की और साथ ही अल्लाह ताला से दुआ भी मांगी। तो फिर अल्लाह ताला ने उनको जो है दुआ के बाद अल्लाह ताला ने कहा कि जो किताब जो तौरात तुम्हें दी है उस पर अमल करो, और दूसरा ये कि मेरा मैं अज़ाब भी देता हूँ लेकिन मेरी रहमत जो है वो बहुत ज़्यादा वसी है, वो सबके ऊपर है। और फिर अल्लाह ताला ने बताया कि एक ख़ास रहमत है जो कि उन लोगों के लिए जो कि परहेज़गार हैं, जो कि आयतों के ऊपर अमल करने वाले होंगे। फिर साथ ही अल्लाह ताला ने बता दिया कि अपनी तौरात और इंजील को देखो, उसके अंदर वाज़ेह अहकामात लिख दिए गए थे आखिरी नबी के बारे में, उसकी निशानियों के बारे में। तो जब वो आएँ तो तुम्हें चाहिए कि तुम उसके ऊपर ईमान लेकर आओ और उसकी नुसरत करो, उसकी मदद करो, उसे कुव्वत दो। और वो कौन सा नबी होगा? वो ऐसा नबी होगा जो कि हलाल और हराम के बारे में बताएगा, नहीं और मुनकिर भलाई और बुराई के बारे में बताएगा, जो बहुत सारे बोझ होंगे उनको उतारेगा। और तुम्हें चाहिए कि और फलाह पाने वाले लोग वही होंगे जो उसके ऊपर ईमान लेकर आएंगे और उसकी मदद करेंगे। मतलब इस पूरे रुकू के अंदर ये था पूरा जो था ना कंक्लूजन आप कह लें।
Thank you.